तो आज हम बात करने वाले हैं फार्मास्यूटिकल के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट के बारे में, drug discovery and development के बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे कि ये इंडस्ट्री एग्जैक्टली कैसे काम करती है ब्रीफ में, और कौन-कौन सी कंपनीज हैं जो इंडिया में ये drug discovery के लिए काम कर रही हैं, और आपको करियर के लिए आपके एलिजिबिलिटीज़ क्या होनी चाहिए, आपके नॉलेज एंड स्किल्स कैसे होनी चाहिए कि जो आप इंडस्ट्री में एंटर कर सकें आसानी से। तो video को कंप्लीट देखिएगा। एंड दूसरी चीज़ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप जब तक सब्सक्राइब नहीं करेंगे, आप Pharma Revolution की कम्युनिटी को ज्वाइन नहीं करेंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप ज्वाइन करें, कमेंट करें, आपका कोई भी रिकमेंडेशन है, आपका कोई भी क्वेरी है, कुछ भी है, आप अगर कमेंट करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हाँ आप क्यूरियस हैं अपने करियर को लेके, आप ग्रोथ करना चाहते हैं और हमें अच्छा लगता है। आपका कमेंट हमें अप्रिशिएट कर रहा हो या फिर हमें क्रिटिसाइज कर रहा हो, इन बोथ वे हमें ये अच्छा लगता है कि एटलीस्ट आप इन्वॉल्व हैं अपने करियर के ग्रोथ को लेके और आप सीरियस हैं। सो सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया, तो हमें पता चले कि एटलीस्ट इंडिया फार्मेसी कम्युनिटी के कितने लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं और हम कितने लोगों के लिए साथ साथ में काम कर रहे हैं। Drug discovery and development, ये सेगमेंट Research and Development का वो सेगमेंट जिसमें एपीआई का Research and Development भी इसको हम बोल सकते हैं साथ साथ में। तो जैसा आपको पता होगा कि India by volume third position पे है जितना हम प्रोडक्शन करते हैं, और उसके वैल्यू के तौर पे हम फोर्टीन पोजीशन पे हैं। तो हम पूरे वर्ल्ड में प्रोडक्शन के तौर पे तो थर्ड पहुंच गए, बट उसका जो टोटल कॉस्ट है वो फोर्टीन पोजीशन पे ही है। इसका मतलब कि हमसे कम प्रोडक्शन करके भी काफ़ी लोग हमसे ऊपर हैं बाई वैल्यू। देखिए अल्टीमेटली वैल्यू ही मैटर करता है। तो ये ऐसा क्यों है? क्योंकि इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री रिसर्च में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट अभी तक नहीं करती है। अब धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किए, जहां पर गवर्नमेंट ने भी अपना इंटरेस्ट दिखाया है कि आप इन्वेस्टमेंट करिए और हम इस इंडस्ट्री को और आगे ले जा सकते हैं। कोविड के टाइम में जिस तरीके से इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री ने शॉर्ट टाइम में वैक्सीन्स बनाए, ठीक, ग्लेनमार्क एंटीवायरल ड्रग्स लॉन्च किए, काफ़ी चीज़ें हुई, बहुत क्विक टाइम पे बहुत सारी चीज़ें हुई। तो इससे एक कॉन्फिडेंस आता है कि हमारी इंडस्ट्री Research and Development भी काफ़ी बेहतरीन तरीके से कर सकती है, तो क्यों ना हम new drug research and development करें। तो अब इस पे धीरे धीरे से आफ्टर कोविड इस पे धीरे धीरे से इंक्रीमेंट हो रहा है और कंपनीज इन्वेस्टमेंट अपनी बढ़ा रही हैं। कौन कौन सी कंपनीज है वो इस पे काफ़ी इन्वेस्टमेंट कर रही हैं अभी भी, और आगे वो अपने इन्वेस्टमेंट को और बढ़ाएंगे और, और भी कंपनीज उनको फिर ज्वाइन करेंगी। जैसे सन फार्मा है, ल्यूपिन है, कैडिला हेल्थ केयर है, ग्लेनमार्क है, पिरामल है और सिंजीन इंटरनेशनल है। ये सारे कंपनीज हैं जो रिसर्च पे काफ़ी बेहतरीन पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं। अब बात करते हैं कि आपकी एजुकेशनल एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। अब पोस्ट ग्रेजुएट तो होनी चाहिए, लाइक आप एमएससी हैं, आप फार्मास्यूटिकल साइंस में या केमिस्ट्री में या फिर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में या फिर एमफार्म है मेडिसिनल केमिस्ट्री, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, या फिर कुछ यूनिवर्सिटीज़ वो drug discovery and development करके भी एमफार्म स्टार्ट किया है, आप आपने वो किया हुआ है या फिर आपने पीएचडी किया हुआ है इन सेम सब्जेक्ट्स में, या फिर आप अगर एम फार्म है क्यूए में, तो क्योंकि वहाँ पर भी क्यूए पर्सन होते हैं होते हैं तो आपको वहाँ पे भी प्रेफरेंस मिल सकता है क्वालिटी एश्योरेंस डिपार्टमेंट में R N D के, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं जिससे आपको वहाँ पर अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, ये सारे educational qualification के तौर पे, ठीक है। तो ये हुआ educational qualification. अब क्या होता है कि आपसे एक्सपेक्ट क्या करते हैं, क्यों? क्योंकि आप एक साइंटिस्ट के तौर पे जाने वाले हैं रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन में, तो सिंपल सी बात है कि आपके सब्जेक्ट में आपकी इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए। जो भी आपके असाइनमेंट्स रहे रिसर्च के या फिर जो भी आपके सब्जेक्ट्स हुए हैं उनमें आपको इन डेप्थ नॉलेज होना चाहिए, आपकी लॉजिकल आंसरिंग होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई भी चीज़ आप ऐसे ही जाने दे सकते हैं, नहीं, किसी भी चीज़ पे नॉलेज ना होना एक, एक पॉइंट हो सकता है, बट नॉलेज वो क्यों नहीं है उसका भी एक जस्टिफिकेशन होना चाहिए। तो आपके, आपके सब, आपके, आपके सब्जेक्ट में असाइनमेंट, प्रोजेक्ट्स व्हाटएवर जो भी आपके हुए हैं उसमें आपकी इन डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए, आपका कम्युनिकेशन लेवल अच्छा होना चाहिए, आपकी इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए, बिकॉज आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में हैं, आपको डायरेक्ट बहुत सारे रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ से कम्युनिकेट करना पड़ेगा, उनके ऑडिट्स होंगे, वहाँ पे कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर करने पड़ेंगे, तो आपका इंग्लिश राइटिंग एंड स्पीकिंग दोनों अच्छा होना चाहिए। एंड थर्ड, आपका रेगुलेटरी अथॉरिटीज़, उनके गाइडलाइंस, उनके नॉर्म्स की भी अच्छी जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि एक एक पॉइंट उनके नॉर्म्स एंड गाइडलाइंस के हिसाब से ही करना होता है। तो ये तीन चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। फर्स्ट कि आपका जो सब्जेक्ट नॉलेज है वो इन डेप्थ बहुत क्लियर कट होना चाहिए, फर्स्ट। सेकंड, आपका जो कम्युनिकेशन लेवल है in writing and in speaking दोनों लेवल पे अच्छा होना चाहिए। एंड थर्ड, आपका रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ के नॉर्म्स एंड गाइडलाइंस की अच्छी जानकारी आपको होनी चाहिए। ये हो गया जो आपके पास नॉलेज एंड स्किल के तौर पे हम आपको मान सकते हैं, और आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन वो हमने पहले डिस्कस कर लिया। तो ये चीज़ें हों तो आप इस डिपार्टमेंट में अच्छा एंट्री कर सकते हैं। और एक बात और भी है कि इंडियन फार्मास्यूटिकल के रिसर्च एंड डेवलपमेंट का जो सेगमेंट है वो धीरे-धीरे ग्रो करेगा अब, और नेक्स्ट फाइव टू सेवन ईयर्स में ये काफ़ी ऊपर जाएगा और अपॉर्चुनिटीज़ काफ़ी आने वाली हैं सारे जितने भी एम फॉर्म के लोग हैं या फिर जितने भी एस्पिरेंट्स हैं जो चाहते हैं इसमें अपना करियर बनाना, तो काफ़ी ग्रोइंग सेगमेंट होने वाला है और काफ़ी अच्छा आपको करियर ग्रो इसमें मिलेगा, no doubt. Thank you very much.